हलो फ्रेंट्स मैं हो दिपक्षरन आप सबको अपने इलेक्ट का लुनिया चैनल पर स्वागत करता हूँ दोस्तों आज की वीडियो में देखेंगे कि कोई भी पंप हो वाटर पंप कोई भी दाता है तो पानी कम क्यों देता है उसका क्या रेजन हो सकता है मनलिजे कि अगर पुराना है कोई भी वाटर पंप तो उसमें कोई कचड़ा फंच जाती है या जिस से इसका इनलेट में कुछ भी फंच जाने के वज़ा से वह पानी कम उठाती है तो पानी कम देती है पट अगर नया पंप है फिर भी पानी कम दे रही है तो ऐसा क्यों दे रही है मेरे पा सब्सक्राइब करेंगे और उसको भी सही करके आपको दिखाएंगे वीडियो को सुरू करने से पहले और आपको दिखाएंगे अगर आप सब्सक्राइब करने के लिए कोई भी चार्जस नहीं लगता है तो चलिए वीडियो को पहले हम लोग इसका सप्लाई देखते हैं कि कितना मिल रहा है तो हमारे पास यह थी फेज मोटर है तो इसको सिंगल फिर लाइन टू लाइन सप्लाई चेक करें तो मतलब सप्लाई हमारे जो आरा सही आरा जो अब के अभी देख पा रहे हैं ठीक है यानि कि सप्लाई चाहिए और यह जो स्टार्टर है इसमें जो अगर हमको एंपियर सेट करना होगा तो एंपियर सेट कर लेंगे जो रिले के थ्रू है इसके लिए भी एक स्पेसल वीडियो बनाऊंगा और इसके बारे में पी एक वीडियो बना चुका हूं अल्रेड़ी अगर आने के लिए स्टॉप का बटन है और यह स्टार्ट अभी करता हूं प्रेस करके ठीक है तो और प्रेस करके स्टार्ट करके फिर मैं देखूंगे कि पानी हमरे पास कितना मोटर से आ रहा है तो स्टार्ट कर दिया हूं अब यहां से अब हम लोग देखेंगे जैसे मोटर अ होंगे को बहुत ही पानी कम फेक रही है और इतने ही पानी में आप देखेंगे इसको मैं ज्यादा पानी कैसे दे रही है यहीं सी पानी सब देंगे सेम पानी है मैं पानी चाहिए नहीं करूंगा अभी आप देखें बहुत ही कम रही है तो बहुत ही कम दे रहा है इसमें डम मैं आपके सामने ही मोटर खोल के इसका connection किया हूँ तो यह कौम पानी दे रहा है अब इसका reason क्या हो सकता है कि यह पानी क्यों कम दे रहा है यह देख रहा है अब इसको stop करते हैं और फिर आपको समझाते हैं क्या है एक्शली जब यह 3-phase motor है और 3-phase motor में आपको connection करना प्रोपर पड़ता है आप R को R में Y को Y में B को B में लगा देंगे आपके हिसाब से वो सही राता है पर यह motor जो है इसके हिसाब से कैसे सही होगा क्योंकि आपके पास जो R फेस आया है वाई फेस आया है वो प्रोप चलने वाला है यानि कि हमें क्या लग रहा होगा है कि जो हमारा R, Y, B है वो जो sequence है वो sequence I think सही नहीं होगा जो motor से का और जो हमारा फेस है उसका sequence match नहीं कर रहा होगा इसलिए भी वो क्या हो रहा है उल्टा गुम्रेट हम लोग क्या करेंगे दो फेस को किसी को change करेंगे motor के साइड में R और Y जो फेस है तो R को Y के जगह पे लगा देते हैं, Y को R के जगह पे लगा देते हैं इससे क्या होता है क्योंकि motor हमारे है इसाब से उल्टा चल रहा है इसलिए वो पानी कम दे रहा है क्योंकि 2HP का motor कभी भी इतना पानी कम नहीं देता है इसलिए हम क्या कर है R को Y के जगह पे और Y को R के जगह पे लगा देते हैं जिससे reverse घुम रहा होगा तो reverse नहीं घुमके forward घुमेगा मतलब सही direction में घुमेगा तो color direction घुमने के वज़स से भी हमारे जो motor है वो पानी कम उठाती है तो हम लोग पहले समर्सीबल रहते तो उसको बाहर नहीं निक मोटर घुमता है वो बहुत थी आवाज करता है जिसके वज़स से हम लोग यह भी समझ सकते हैं कि यह motor जो है उल्टा घुम रही है अगर सीधा घुमेगे तो बहुत थी आवाज कम करें अब मैंने connection चेंज कर दिया है और फिर स्टार्ट करता हूं और फिर हम लोग अभी द करें अगर आपने हमारे चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें अगर कोई भी डाउट है तो हमें कमेंट बाक्स में कमेंट जरूर करें चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जये हैं